मेरे किसान साथियों, आज हम बात करने वाले हैं emamectin benzoate 1.9% ec form में जो आता है। आप इसका किसी भी फसल में प्रयोग कर सकते हैं, चाहे आपके धान हो, गन्ना, टमाटर, लौकी, टिंडा, बैंगन, किसी भी सब्जी वाली फसल में या अदर फसल में किसी में भी यूज़ कर सकते हैं, किसी में भी प्रयोग कर सकते हैं। बहुत ही बेहतर रिजल्ट मिलता है। मेरे किसान साथियों, आप ये किसी भी कंपनी का ले सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कोई, बस आपको सिर्फ एक ध्यान रखना है किसी लोकल कंपनी का ना हो, बेस्ट कंपनी का मिल जाए तो अच्छा है। जैसे कि आप रिच क्रॉप का ले सकते हैं जो टैंको नाम से आता है, या अदर कंपनी का भी ले सकते हैं। ये बात करते हैं इसके डोज के बारे में। आपको ये सौ से डेढ़ सौ एम एल पर एकड़ के हिसाब से यूज़ करना है, या दो सौ ढाई सौ लीटर पानी में इसका स्प्रे किया जाता है। ये आप ये किस चीज़ को कंट्रोल करता है? ये फल फल में लगने वाले इल्लियों को भी कंट्रोल करता है, पत्ते की कंट्रोल करता है, तने में लगी हो, स्टेम में लगी हो या पत्ते पे लगी हो, कहीं भी इल्ली लगी हो, फल भेदक हो, ये सबको कंट्रोल कर लेता है। और उसके साथ में ही ये इंसेक्ट को भी कंट्रोल करता है, जो रस चूसक कीट होते हैं उनको भी कंट्रोल कर लेता है। मेन पर्पस जो रहता है इसका इल्लियों को कंट्रोल करना रहता है। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं, आप किसी भी फसल में प्रयोग कर सकते हैं, चाहे आपकी सब्जी वाली फसल हो या चारे वाली फसल हो या अदर कोई सी भी फसल हो, आप प्रयोग कर सकते हैं। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है और आप आसानी से यूज़ कर सकते हैं। बात करते हैं Packing के बारे में। इसकी Packing पचास एम एल, पाँच सौ एम एल, ढाई सौ एम एल, पाँच सौ एम एल और एक लीटर की Packing आती है। बात करें प्राइस के बारे में, अगर अगर आप मार्केट में लेने के लिए जाएंगे तो आपको ये सौ एम एल का पीस चार सौ रुपये के समथिंग मार्केट में आसानी से मिल जाता है। इसका जो आप प्रयोग करेंगे, इस टाइम धान का टाइम चल रहा है तो धान में प्रयोग करें, क्योंकि अगर आप धान में बाली निकल आ रही है, अगस्त का महीना लास्ट हो चुका है, तो आप कोई हैवी टेक्निकल नहीं लगा, लगा सकते, जैसे क्लोरो या साइफर आप यूज़ नहीं कर सकते। अगर आप ये यूज़ करेंगे तो आपके बाली काली पड़ जाएगी और दाने में फ़र्क पड़ जाता है, जिससे कि हमारी यील्ड भी कम हो जाती है और बहुत भारी नुकसान होता है। जब बाली निकलने के बाद में दवाई करनी पड़ती है ताकि हमारी फसल को भी हानि ना पहुंचे और हमारा रिजल्ट भी बेहतर आए। आप बायो में भी लगा सकते हैं। emamectin benzoate जो one point nine percent EC form में आता है उसका प्रयोग करें, बहुत ही बेहतर रिजल्ट मिलता है। तो ये आज हमने बात की emamectin benzoate के बारे में जो लिक्विड फॉर्म में आता है, आप इसका प्रयोग करें, बहुत ही बेहतर रिजल्ट मिलेगा। Thank you so much. हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब।